नमस्कार, स्वागत है आपका Start Investment में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं total four to five stocks के बारे में, जहां दो स्टॉक जैसे कि पीबी फिनटेक यानी कि Policy Bazaar या पैसा बाजार जो कंपनी ऑपरेट करती है, आप लोगों को पता है उस कंपनी की पेरेंट कंपनी है पीबी फिनटेक, जिसकी कि हाल ही में लिस्टिंग हुई थी। लगभग एक साल के अंदर अंदर इसकी लिस्टिंग हुई। नौ सौ अस्सी रुपये के करीब, जहां तक मुझे याद है नौ सौ अस्सी रुपये के करीब यहां पे जो है I P O का प्राइस रखा गया था। वहां से ये शेयर लगभग चौदह सौ रुपये के करीब भी ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया था। लेकिन हाल के दिनों के अंदर इस शेयर के अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट हुई है और आज भी बहुत ज़्यादा गिरावट हुई है। इसके पीछे रीज़न क्या है वो आप लोगों को बताएंगे। अदानी अदानी ग्रुप इतना बड़ा ग्रुप है कि अब ये हॉस्पिटल भी चलाना चाह रहे हैं और साथ में कुछ ऐसे शेयर जो कि लगभग पचास प्रतिशत से भी ज़्यादा डिस्काउंट पे अभी हम लोगों को मिल रहे हैं। इन शेयर्स के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं, शेयर मार्केट में बिगनर हैं, इस चैनल को अभी तक अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं पीबी फिनटेक यानी कि Policy Bazaar के नाम से जिसको जाना जाता है। आज की डेट में पाँच सौ अस्सी रुपये के करीब ये ट्रेड कर रहा था और लगभग बारह प्रतिशत की गिरावट यहाँ पे दर्ज की गई है। ऐसा क्यों हुआ है इस शेयर के अंदर, वो रीज़न हम आप लोगों को बताएंगे। लेकिन अगर इस कंपनी के ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई से मैं बताऊं तो लगभग माइनस फिफ्टी वन परसेंटेज ये शेयर चल रहा है, यानी कि इक्यावन परसेंटेज की गिरावट अभी तक इस शेयर के अंदर हो चुकी है अपने ऑल टाइम हाई से। जी हाँ दोस्तों, आज की गिरावट का रीज़न अगर आप लोगों को बताऊं, क्लियर यहाँ पे करूं तो इसके जो सी ई ओ हैं यशीष दहिया, इनका कहना है, इन्होंने एक इंटीमेशन दिया है अपनी कंपनी को कि three point seven seven million share जो हैं ये बल्क डील के तहत ओपन मार्केट में एक्सचेंजेस में जो हैं सेल करना चाह रहे हैं, ऐसा इन्होंने कहा है। इनके पास जो है टोटल शेयर अगर देखे जाएं तो twenty four point five two million share हैं, जिसमें से कि three point seven seven million की सेल ये करना चाह रहे हैं। ऐसा इंटीमेशन इन्होंने एक्सचेंजेस को दिया है, कम सॉरी कंपनी को दिया है और कंपनी के द्वारा एक्सचेंजेस को बताया गया और इसी के चलते जो है यहाँ पे ये गिरावट आज के दिन देखने के लिए मिली है, यही इसका रीज़न था। लेकिन अगर आप लोगों को Policy Bazaar या पैसा बाज़ार जो कंपनी है, इन दोनों कंपनियों के बिजनेस मॉडल के ऊपर, कंपनी के ऊपर भरोसा है, तो आप लोगों के लिए ये यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है बाय ऑन डिप की। लेकिन मैं आप लोगों को ये भी बता दूं, चाहे पीबी फिनटेक जो पेरेंट कंपनी है, इसके नीचे दो इनके जो सबसे बड़े ब्रांड है, एक है Policy Bazaar और एक है पैसा बाज़ार। ये दोनों के दोनों अभी तक जो हैं, आप लोगों को बता दूं, ये दोनों के दोनों जो हैं नेगेटिव में चल रहे हैं, यानी कि इनके अंदर जो है जो आप लोग जब चेक करेंगे इनकी अर्निंग्स, इनकी अर्निंग्स नेगेटिव में है, यानी कि ये नुकसान वाले बिजनेस हैं। हाँ, ये बिजनेस ऐसे हैं जो कि फ्यूचर में अच्छे खासे चल सकते हैं, ऐसी संभावना है, लेकिन अभी भी ये कंपनियां जो हैं मुनाफे में नहीं है, नुकसान में है। और आज की गिरावट का रीज़न तो हमने आप लोगों को यहाँ पे ये बता ही दिया है। जिन लोगों ने होल्ड करके रखा है इस शेयर को, मैं मेरा ऐसा मानना है कि लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड किया जा सकता है। बाकी तो आप लोग खुद यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं आप लोगों को बताऊं यहाँ पे तो दहिया जी के पास जो है three point seven seven million shares को जो है ये सेल करना चाह रहे हैं, इसी के चलते यहाँ पे ये गिरावट हुई थी। लेकिन जो सबसे बड़ी न्यूज़ यहाँ पे निकल के आ रही है वो ये है कि अदानी ग्रुप और साथ में अपोलो हॉस्पिटल्स ये जो हैं मेजॉरिटी स्टेक बाय करना चाह रहे हैं मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर के अंदर। जी हाँ दोस्तों, मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर जो है एक अच्छी खासी जो है मतलब ये मान लीजिए हॉस्पिटल की चेन है जो कि काम करती है इंडिया के अंदर। और ये जो कंपनी है मतलब पैथोलॉजी से रिलेटेड या जो भी लैब से रिलेटेड चीज़ें होती हैं उन उनसे रिलेटेड जो है कस्टमर्स को सर्विसेज देती हैं। अब मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर के अंदर जो है अच्छा खासा स्टेक जो है बाय करना चाह रहे हैं अपोलो हॉस्पिटल एंटरप्राइजेज और साथ में गौतम अदानी जी। तो ये अब मान लीजिए कि गौतम अदानी जी अब धीरे धीरे हॉस्पिटल सेक्टर में भी आना चाह रहे हैं। अगर यहाँ पे इनको ये हॉस्पिटल सेक्टर की जो चेन है जो कि डायग्नोस्टिक फील्ड में जानी मानी है मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर, अगर ये इनको मिल जाते हैं तो अच्छी खासी डील होने की संभावना यहाँ पे है। धीरे धीरे आप लोगों को पता है हेल्थ केयर सेक्टर ऐसा सेक्टर है, इंसान जब तक रहेगा, ह्यूमन बीइंग जब तक रहेंगे तब तक हेल्थ केयर सेक्टर चलता रहेगा, फार्मा सेक्टर चलता रहेगा। तो इसके चलते हो सकता है कि अदानी ग्रुप जो है अब धीरे धीरे यहाँ पे हॉस्पिटल सेक्टर के अंदर भी एंट्री लेना चाह रहे हैं। अगर ये डील हो जाती है, चाहे अपोलो हॉस्पिटल को मिले चाहे यहाँ पे अदानी को मिले, तो अदानी को अगर यहाँ पे ये मिलता है तो अच्छे खासे जो हैं अदानी ग्रुप के जो पहले से ही शेयर होल्डर हैं उनके भी बल्ले बल्ले हो सकते हैं, और जो Metropolis health care limited company के शेयर होल्डर हैं उनकी भी यहाँ पे बल्ले बल्ले हो सकती है। अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे सोलह सौ तीन रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है और अपने ऑल टाइम हाई से देखते हैं तो तिरेपन परसेंटेज की गिरावट यहाँ पे शेयर के अंदर पहले ही हो चुकी है, यानी कि तिरेपन परसेंटेज जो है यहाँ पे हम लोगों को डिस्काउंट पे ये शेयर देखने के लिए मिल रहा है मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर लिमिटेड। अगर पिछले पाँच सालों का रिटर्न देखा जाए तो अपने लो से लेकर हाई तक इस कंपनी ने दो सौ चौवन प्रतिशत के रिटर्न्स भी बना के अपने शेयर होल्डर को दिए हैं। अगर मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर के बारे में देखा जाए तो आठ हज़ार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए की मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली ये कंपनी है, जिसके की आर ओ सी और आर ओ ई काफ़ी हाई हैं। बात करते हैं इसकी प्रॉफिट ग्रोथ की तो ग्यारह परसेंटेज और सेल्स ग्रोथ तेईस परसेंटेज की है। बात करते हैं हम यहाँ पे इसके डेट की तो तीन सौ उन्यासी करोड़ रुपीस का और करंट मार्केट प्राइस तो आप लोगों को बताया पंद्रह सौ चौरानवे रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी अच्छा खासा है इस कंपनी का, फिफ्टी परसेंटेज के करीब प्रमोटर के पास, यहाँ पे एफ I I के पास इक्कीस परसेंटेज है। डी I I की बात करें तो सिक्सटीन परसेंटेज और ट्वेल्व परसेंटेज यहाँ पे पब्लिक के पास है। नेक्स्ट यहाँ पे इसका चार्ट अगर आप लोग देखेंगे मेट्रोपोलिस का तो बहुत ज़्यादा गिरावट यहाँ पे पहले के मुकाबले हो चुकी है और काफ़ी सस्ते प्राइस पे ये शेयर अभी हम लोगों को मिल रहा है। नेक्स्ट कंपनी दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूँगा अम्बेर इंटरप्राइजेज इंडिया लिमिटेड है। अगर ए सी मैन्युफैक्चरिंग के अंदर देखा जाए इंडिया के अंदर तो लीडिंग कंपनी है Amber enterprises India limited. A C के कंपोनेंट्स हो या फुल ए सी हो, उनको बना के ये देती है ओ ई एम को, यानी कि जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर होते हैं उनको सप्लाई करती है और जानी मानी कंपनी है। चौबीस सौ तीस रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है। लगभग चार हज़ार रुपये से लेके पैंतीस सौ रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड किया करता था, लेकिन ज़बरदस्त गिरावट हुई है पूरे मार्केट के अंदर और इस शेयर के अंदर भी, और अपने ऑल टाइम हाई से थर्टी सिक्स परसेंटेज जो है डाउन पे ये शेयर मिल रहा है अम्बेर इंटरप्राइजेस लिमिटेड। अगर आप इसका जो है यहाँ पे चार्ट भी देखेंगे इस इस कंपनी का, अगर आर एस आई भी चेक करेंगे तो थर्टी वन का है, जो कि एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हम लोगों को बता रहा है। ये देखेंगे आप लोग चार हज़ार का जो है मार्क भी टच किया था अम्बेर इंटरप्राइजेज इंडिया लिमिटेड ने और अभी चौबीस सौ तीस रुपये के करीब ये शेयर मिल रहा है, जहाँ पे कि एक अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म की बात मैं बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं करूँगा। अगर लॉन्ग टर्म के आप इन्वेस्टर हैं तो आप लोग यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। इन्फोसिस बिना कुछ सोचे समझे, बिना कुछ देखे अगर आप लोगों को शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना है अभी तो इतने सस्ते प्राइस पे आप लोगों को कोई भी शेयर नहीं मिलेगा। पंद्रह सौ छः रुपये के करीब जो है इन्फोसिस मिल रहा है। ये एक अपॉर्चुनिटी है। इतने सस्ते प्राइस पे पंद्रह सौ छः रुपये के करीब, लगभग अट्ठारह सौ रुपये के ऊपर ही ये शेयर ट्रेड कर रहा था, लेकिन जब से मार्केट के अंदर गिरावट देखने के लिए मिली है ये शेयर भी काफ़ी गिर चुका है और अपने ऑल टाइम हाई से इक्कीस परसेंटेज डाउन है ये शेयर। लेकिन अगर जब आप इसका यहाँ पे चार्ट चेक करते हैं तो अच्छी खासी गिरावट हुई थी और लगभग जहां ये शेयर एक साल पहले ट्रेड कर रहा था अभी फिर से वहीं पे ये ट्रेड कर रहा है। यानी कि जो नए बिगनर भी हैं, जो कि अभी अभी एंट्री लिए जिन इन्वेस्टर ने शेयर मार्केट के अंदर, उनके पास भी अपॉर्चुनिटी है इन्फोसिस को बाय करने की।
किस रेट पे? जिस रेट पे ये एक साल पहले ट्रेड कर रहा था। नेक्स्ट बढ़ते हैं स्टोव क्राफ्ट लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, होम अप्लायंसेस बनाने के फील्ड में ये एक जानी मानी कंपनी है जो कि अगेन अपने ऑल टाइम हाई से फिफ्टी परसेंटेज डिस्काउंट पे मिल रही है। आप लोग चेक कीजिए, पाँच सौ चौवालीस रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा है और ये शेयर भी लगभग ग्यारह सौ रुपये से लेके बारह सौ रुपये के बीच ट्रेड किया करता था, लेकिन गिरावट शेयर मार्केट में होने की वजह से यहाँ पे भी अच्छी खासी देखने के लिए मिली है। और जब स्टोव क्राफ्ट का आप प्राइस चार्ट देखेंगे, यहाँ पे कैंडल स्टिक चार्ट देखेंगे तो आप लोग देखेंगे कि ये इसका आर एस आई अभी थर्टी सेवन के करीब चल रहा है। गिरावट बहुत ही ज़बरदस्त हो रखी है यहाँ पे। यहाँ पे बड़ी बड़ी रेड कैंडल आप लोगों को दिखाई देंगी और अब यहाँ पे एक कंसोलिडेशन का फेज चल रहा है, लेकिन अगेन लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से ही इन शेयर्स को आप लोगों को स्टडी करना चाहिए। दोस्तों अगर आप लोग शेयर मार्केट में नए हैं या अपने ब्रोकर को चेंज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में अपस्टॉक, Zerodha, Angel One इन तीनों के जो है लिंक दिए गए हैं। इन तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और इंजॉय करें इन तीनों की सर्विसेज। इंडिया के टॉप ब्रोकर में ये तीनों के तीनों आते हैं, Upstox, Zerodha and Angel One. तो आज की इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।